सुबह शाम चरणों में दिए हम जलाए, देखे जहाँ भी देखे तुझको ही पाए।
गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आपका दिन मंगलमय हो। नवरात्र चल रही इसलिए HAPPY NAVRATRI। आप सबको एक सूचना देनी थी कि 26 अक्टूबर से आपका हाफ ईयरली एग्जामिनेशन अर्धवार्षिक परीक्षा प्रारंभ है, तो आप लोग मन लगा करके पढ़ाई करिए। इसमें टीचर्स भी आप लोगों को जो भी परीक्षा में आना है उसके बारे में विस्तार से आप लोगों को बता रहे हैं, तो आप लोग इसमें पढ़ाई पे विशेष विशेष ध्यान दें। और प्रतिदिन यूट्यूब चैनल के माध्यम से व्हाट्सएप पे एक वीडियो जाती है, उस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें, लाइक करें, लाइक के साथ उसमें आप कमेंट में अपना नाम और अपना क्लास ज़रूर डालें। उस पर आपको 20% 20 नंबर आपको प्रैक्टिकल के मिलेंगे, क्योंकि इस समय वैश्विक महामारी चल रही है कोरोना। कोरोना के साथ और भी बीमारियां हैं, हंता है, इबोला है, ये सब एक ही परिवार से चाइनीज़ बीमारियां हैं। तो कब कौन सी वैश्विक महामारी आ जाए, कब कोरोना आ जाए, कब इबोला आ जाए, कब हंता आ जाए, तो इसलिए टीचर्स, टीचर्स के साथ साथ बच्चों को भी ऑनलाइन एजुकेशन ट्रेनिंग की बहुत आवश्यकता है। तो इसीलिए लिखित परीक्षा 80 नंबर की की गई है और 20 नंबर प्रैक्टिकल में। आप लोगों के हित में दूरदृष्टि के साथ यह फैसला विद्यालय प्रशासन की तरफ से लिया गया है। तो प्यारे बच्चों, आप लोग मन लगाकर पढ़ाई करें, प्रतिदिन अटेंडेंस दें और अपने परीक्षा को, अपने एग्ज़ाम को जरूर जरूर क्वालिफाई करें। आज हम की वीडियो जो है छोटे बच्चों के लिए है, तो छोटे बच्चों को जैसे फ्रूट नेम, फल के नेम, सब्जियों के नेम, अपने शरीर के पार्ट ऑफ बॉडी, शरीर के अंग हैं उनका नाम सिखा रहे हैं, और आ से ज्ञा तक। तो छोटे-छोटे बच्चों को भी पढ़ाई की बहुत आवश्यकता है, उनके हित के लिए वीडियो बनाया जा रहा है। आप लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने हमारे विचारों को समझा। Thank you very much.
Good morning students. बेटा आप सभी का जैसे आपको पता है कि आपका 26 से एग्ज़ाम है, तो आप सभी मन लगा के पढ़ाई कीजिए और अच्छे से घर पे रहिए, मम्मी पापा को परेशान मत कीजिए। और क्या आप जैसे कि आपको पता है कि यूट्यूब चैनल है SKM PUBLIC SCHOOL का, तो उस पर आप सभी को अपना नेम क्लास बोल के अटेंडेंस देनी है, उसका आपको 20% मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा। तो आइए आज हम आपको क्या पढ़ाएंगे, parts of body. Parts of body name मतलब शरीर के अंगों के नाम। तो आइए पढ़ते हैं। F O R E H E A D forehead, forehead मतलब माथा। H A I R hair, hair मतलब बाल।
M O U T H mouth मतलब मुंह। T O N G U E tongue मतलब जीभ। C H I N chin chin मतलब ठोड़ी। C H double E K cheek cheek मतलब गाल। S H O U L D E R shoulder shoulder मतलब कंधा। C H E S T chest chest मतलब सीना। W A I S T waist waist मतलब कमर। B A C K back मतलब पीठ। F double O T foot मतलब पैर। K N डबल ई नी मतलब घुटना। ई वाई ई आई मतलब आँख। N O S E nose मतलब नाक। T double E T H teeth मतलब दांत। E A R ear ear मतलब कान। ए आर एम आर्म मतलब भुजा। F O R E forearm मतलब बाह की कलाई। E L B O W elbow मतलब कोहनी। W R I S T wrist मतलब कलाई। H A N D S hands मतलब हाथ। P A L M palm मतलब हथेली। T H U M B thumb मतलब अंगूठा। F I N G E R finger मतलब उंगली। N A I L nail मतलब नाखून। H double E L heel heel मतलब एड़ी। T O E S toes मतलब पैर की उंगलियां। A N K L E ankle मतलब टखना। T H I G H thigh मतलब जांघ। L E G S legs मतलब टांग। आप सभी बॉडी पार्ट्स नेम अच्छे से रिपीट करिए, लर्न करिए और मुझे सुनाइए। Thank you, have a good day. Good morning students, आप सभी का ट्वेंटी सिक्स से एग्ज़ाम है, तो आप सभी मन लगा के पढ़ाई कीजिए और यूट्यूब पे S K M public school channel पे आप सभी को अपना नेम, क्लास बोल के अटेंडेंस देनी है, अटेंडेंस देनी है और उससे आपको ट्वेंटी परसेंट मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। आप सभी चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। आइए आपको पढ़ाते हैं फूड। फूड मतलब खाना। वीट, वीट मतलब गेहूं। तो हम गेहूं से क्या क्या बनता है? पूरी, chapatis, biscuits, bread and cake. कितनी चीज़ें बनती हैं? Puris, chapatis, biscuits, bread and cake. फिर next one is rice. Rice मतलब चावल। तो बॉइल्ड राइस मतलब उबला हुआ, चावल और क्या बनता है? पुलाव, इडली, डोसा, ये सब किससे बनता है? राइस से, मतलब चावल से। फिर क्या है? पल्सेस। पल्सेस मतलब दाल। ग्रीन ग्राम मूंग की दाल, पिजन पी, कबूतर, कबूतर मटर, ये होती है ना पीली दाल। फिर ब्लैक ग्राम, इसको क्या बोलते हैं? उड़द की दाल। फिर चिक पी, चना, लेंटिल, मसूर। फिर वेजिटेबल्स। वेजिटेबल्स से हम, वेजिटेबल्स मतलब क्या होता है? सब्जियां। सब्जियों से हम सब्जियां भी बनाते हैं, सलाद भी बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ बनाते हैं। तो क्या बना है ये? सलाद, करी, सूप, पिकल। पिकल मतलब क्या होता है? अचार और सॉस, केचप, सब कुछ बनता है। फ्रूट्स, फ्रूट्स से क्या बनता है? जैम बनता है, जूस बनता है। क्या है? Non vegetarian items, non veg जो क्या होता है? मांसाहारी। एग, फिश, मटन और चिकन। ये भी देखिए फूड आइटम्स है। कर्ड, दही, चीज़, बटर, आइसक्रीम, चॉकलेट्स। फिर ये क्या है? पेड़ाज, रसगुल्लाज, गुलाब जामुन, लड्डूज, केक। सब बच्चों के मुंह में पानी तो नहीं आ रहा है। <laughs> फिर ये क्या है? फास्ट फूड, ये सब जो हम लोग बाहर खाते हैं। Hot dog, burger, pizza, pasta, French fries, noodles, spring roll, dhokla, dosa, sandwich, patties, samosa और ब्रेड पकौड़ा। जंक फूड बाहर का नहीं खाना चाहिए हमें। क्या हमेशा खाना चाहिए? जो घर पे बनता है। और इस टाइम तो कोविड नाइन्टीन चल रहा है, तो आप सभी भी घर का ही खाना खाइए और हेल्दी रहिए। Thank you, have a good day.
तेरी गोद में सर है मैया, अब मुझको क्या डर है मैया। दुनिया नजरें फेरे तो फेरे, दुनिया नजरें फेरे तो फेरे, मुझ पे तेरी नजर है मैया, तेरी गोद में सर है मैया।